बिहार की राजनीति के किंग मेकर, बाजीगर और सरताज कहे जाने वाले lalu yadav Belaganj में थोड़ी देर में मौजूद हो जाएंगे और हम नज़ारा आपको Belaganj विधानसभा क्षेत्र का दिखा रहे हैं कि देखिए मंच पूरी तरह से तैयार है और Belaganj के दंगल को लेके जो मुकाबला है वो काफ़ी कड़ा रहेगा। जिस प्रकार से चुनावी मैदान में कल tejashwi yadav और shahabuddin के बेटे osama shahab चुनावी मैदान में थे, कई सभाओं को संबोधित किया, साथ ही कहीं ना कहीं रोड शो करने का काम किया। और जिस प्रकार से चौंतीस सालों से Belaganj विधानसभा से सुरेंद्र यादव लगातार कब्जा बनाए हुए थे, लेकिन लोकसभा के चुनाव में जैसे ही जहानाबाद के वो सांसद बने उसके बाद इस सीट पर उपचुनाव होने वाला है। बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव होंगे और इस सेमीफाइनल में जीतने के लिए तेजस्वी लगातार तीन से चार दिनों से Belaganj में डेरा जमाए हुए हैं। कल उन्होंने सीधे तौर पे बेला की, Belaganj की जनता से ये अपील की कि Belaganj को किसी भी हालत में जीतना है, दो हज़ार पच्चीस में फाइनल होगा और कहीं ना कहीं अगर बिहार में चार सीटों पर अगर महागठबंधन अगर बहुमत बनाती है, जीत हासिल करती है, तो एक बड़ा मैसेज कहीं ना कहीं जाएगा। देखिए आपको प्रत्येक चीज़ों की जो नज़ारा है वो बारीकी से दिखा रही है। पूरी तरह से जो सोफा है वो लग चुका है और जो मंच पे जो बैनर लगा है Belaganj मेरा परिवार है, lalu yadav की तस्वीर है, Hena Shahab यहाँ पे पहुँचेंगे। उम्मीद जताई जा रही है कि tejashwi yadav भी पहुँचेंगे। और देखिए जिस प्रकार से लगातार जो रिश्तों में खटास आई थी, Hena Shahab ने निर्दलीय चुनाव सिवान से दो हज़ार चौबीस में लड़ने का काम किया था, लेकिन lalu yadav को ये लग गया था कि अगर मुसलमान वोट बैंक को एक छत्र करना है, अपने पास लाना है, तो कहीं ना कहीं जिस प्रकार से shahabuddin साहब की जो अहमियत नब्बे के दशक में आरजेडी में रहती थी, तो उसी तरह Hena Shahab और osama shahab को लाना पड़ेगा। और उसी की बानगी है कि बैनरों में छपवाया गया कि अपने तो अपने होते हैं, तो सीधे तौर पे मुसलमान वोट बैंक को एक छत्र करने के लिए कहीं ना कहीं lalu yadav ने जो दाव खेला था, जो सहमात खेला था, वो पूरी तरह से सफल होता दिख रहा है। देखिए आपको पड़ाव मैदान की तस्वीरें दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे पूरी तरह से बैरिकेटिंग की गई है। तमाम जो बॉक्स वगैरह लगाए गए हैं, जो पुलिसकर्मी हैं, सीआरपीएफ के जवान, बिहार पुलिस के जवान, वो लगाया गया। और ऊपर का नज़ारा आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से जो स्टील का जो पूरा पंडाल होता है, हाईटेक ये पंडाल बनाया गया। और तमाम आकलन किया जा रहा है कि दस से साढ़े दस बजे के बीच में lalu yadav यहां पहुंच जाएंगे और सुरेंद्र यादव के बेटे के लिए वो वोट मांगेंगे। विश्वनाथ यादव सुरेंद्र यादव के बेटे हैं और चुनावी मैदान में, और जेडीयू की ओर से कल इसी मैदान से नीतीश कुमार भी गरज रहे थे, लगातार मनोरमा देवी के को वोट देने के लिए जनता से अपील कर रहे थे। तो जगह एक ही रहेगी, क्षेत्र एक ही रहेगा, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर कौन किसे परास्त करेगा, lalu yadav का जादू कितना चलेगा। लेकिन इतना जरूर तय है कि Hena Shahab और osama shahab के आने से lalu yadav और tejashwi yadav पूरी तरह से मजबूत दिख रहे हैं। सहयोगी अनिल के साथ रोहित यादव, Belaganj.